भगवान सिव के जन्म का रास्यर दोस्तों सिव पुरान में लिखाए कि भगवान से उस्वयम्भू है यानि उनका जन्म अपने आप ही हुआ है पुराणों में भगवान सिव के जन्म के विशय में बहुत सी कथा कही गई है जिसमें से सबसे प्रचिलित कता यह है कि एक बर भखवान विश्नु और ब्रह्मा जी के बीच बहस छिड़ गई कि सबसे महान कौन है जब इन दोनों इस बात पर बहस कर रहे थे तब अचानक से एक खंबे के रूप में महादे उनके बीच आ गए और एक आवाज आई कि जो भी इस खंबे का छोड ढूंड लेगा वही सबसे महान कहलाएगा यह जुनकर ब्रह्मा जी ने एक पक्ची का रूप ले लिया और खंबे का उपर हिससर ढूंडने निकल गए और विश्नु जी ने वरा का रूप धारन कर लिया और खंबे का अंत्र ढूंडने निकल गए दोनोंने खंबे का छोड बहुत ढूंडा पर उन्तु नहीं मिला फिर दोनोंने हार मान ली उसके बाद सिव जी अपने असली रूप में आ गए फिर ब्रह्मा और विश्नु जी ने मान लिया कि सिव ही सबसे महान और सक्ति साली है यह खंबा उनके न जन्म लेने और न मरने का प्रतीक है तो दोस्तों बगवान सिव के लिए हमारे कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव जरूर लिखें